हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है Food Security. आज हम देखेंगे Food Security होती क्या है और गवर्नमेंट ने क्या कौन कौन से स्कीम लाए हैं Food Security के लिए। ठीक है, तो Food Security मीन्स होता क्या है कि food, food जो है वो अवेलेबल होना, अवेलेबल होने के साथ साथ उसको लोग जो है वो एक्सेस भी कर पाए, हर समय उसको एक्सेस कर पाए। और food इस तरह से होना चाहिए कि एक इंसान जो है वो active, healthy and productive life जो है वो जी सके। और जो food होता है वो कैसे होना चाहिए, एडिक्वेट होना चाहिए, इनफ होना चाहिए इन टर्म ऑफ क्वांटिटी और क्वालिटी, और वेराइटी भी उसकी होनी चाहिए। वेराइटी भी, वेराइटी का भी होना ज़रूरी क्यों है, क्योंकि सबकी डिमांड जो है food को लेके वो अलग-अलग है। यहाँ पे अलग-अलग कल्चर के लोग रहते हैं और कल्चर के हिसाब से भी जो है उनकी food रिक्वायरमेंट होती है। कुछ लोगों की food रिक्वायरमेंट दूसरे लोगों की food रिक्वायरमेंट से अलग होती है, तो उनको जो food रिक्वायर्ड है उसकी अवेलेबिलिटी भी और एक्सेसिबिलिटी भी मार्केट में होनी चाहिए। ठीक है, जब कोई आदमी फिज़िकली फिट रहेगा, फिर, अ, उसको, उसको food अगर अ, अच्छा वो कंज्यूम करता है तो वो फिजिकली फिट रहेगा। फिज़िकली अगर वो फिट रहता है तो वो अदर, अ, एक्टिविटीज़ में जो है वो पार्टिसिपेट कर सकता है, जैसे वो एजुकेशन ले, जैसे वो एजुकेशन ले पाएगा, ठीक है, जॉब कर पाएगा। तो इसी कारण से जो है अगर इक-, अ, इकोनॉमिक डेवलपमेंट की अगर बात करते हैं, सोशल सिक्योरिटी की अगर बात करते हैं, तो Food Security जो है ये पहला, अ, मतलब बहुत ज़रूरी होता है ये सोश-, इकोनॉमिक एंड सोशल सिक्योरिटी के लिए। प्री रिक्विसाइट कंडीशन है Food Security for economic and social security of a nation. अगर फ-, Food Security की अगर हम बात करते हैं तो इसके इम्पॉर्टेंट तीन इंडिकेटर है। और तीन इंडिकेटर है अवेलेबिलिटी, food का अवेलेबल होना, दूसरा है एक्सेसिबिलिटी, सबको उसका एक्सेस करते आने को होना, और है स्टेबिलिटी, मतलब जो अवेलेबिलिटी और एक्सेस इसकी स्टेबिलिटी होना। ठीक है, और इसके फोर मेन डायमेंशंस है Food Security के। फर्स्ट क्या है, physical availability of the food, दूसरा है economic, social and physical access to food. ठीक है, लोगों को एक्सेस भी करते आने को होना, उनका इनकम सही रहे food को एक्सेस करने के लिए। अगर उनका इनकम नहीं है तो इस तरह से कुछ, अ, गवर्नमेंट सपोर्ट करे कि उनको, अ, food जो है वो मिलता रहे, वो फिज़िकली भी वो food को एक्सेस कर सके, इस तरह का भी डायमेंशन उसमें, अ, रहेंगे। फो-, थर्ड है यूटि-, food utilisation and fourth है the stability of other three. और ऊपर के जो तीनों थे अवेलेबिलिटी, एक्सेस और यूटिलाइजेशन, इन तीनों का जो होना चाहिए वो स्टेबिलिटी होना चाहिए।
तो ये थे फोर डायमेंशन, ठीक है। अगर जब कभी Food Security से रिलेटेड जब डिबेट होती है तो उस पर जो मेन कंसंट्रेशन होता है उसमें डिबेट चलती है कि food अवेलेबिलिटी के, बट food का अवेलेबल होना ही जो है इनफ नहीं होता है। Food अवेलेबल होने के साथ साथ लोग उसको एक्सेस कर पाए, ये भी बहुत इम्पोर्टेंट होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे अभी कोविड का जो लॉकडाउन हुआ था, यहाँ पर जो काफ़ी सारे ऐसे जो पुअर पुअर फैमिलीज़ है, ठीक है, जो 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 डेली वेजर्स थे, उनको वो लोग इकोनॉमिक कंस्ट्रेंट की वजह से जो है वो food को एक्सेस नहीं कर पा रहे थे। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने कुछ कुछ स्कीम लेके आई ताकि वो उनका food एक्सेस बना रहे, वो food को एक्सेस कर सके। साथ ही साथ कई सारे एन जी ओज़ ने लोगों को food के पैकेजेस जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किए ताकि लोग भूख से ना मरे, उनको खाना जो है वो मिलता रहे और वो हेल्दी रहे। क्योंकि सो ये जो थी यहाँ कंट्री में food अवेलेबल था, बट कुछ कंडीशंस ऐसी हो गई कि वो food को एक्सेस नहीं कर पा रहे थे, तो फिर कुछ एक्स्ट्रा के एक्स्ट्रा से कुछ अरेंजमेंट करना पड़ा कि लोग food food को एक्सेस कर सके। तो सिर्फ अवेलेबिलिटी होना ज़रूरी नहीं है, तो उसको जो है एक्सेस भी उसको करते आना चाहिए। अगर कहीं food ज़्यादा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वहाँ पे भूखमरी से कोई भी नहीं मर रहा है, ठीक है। जहाँ पे ये उसका डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से हो रहा है उस पर डिपेंड करता है। गवर्नमेंट ने जो भी गवर्नमेंट ने भी Food Security के लिए अलग अलग स्कीम्स लेकर आई है कंट्री में, तो उस वही स्कीम्स अभी हम देखेंगे। एक स्कीम थी इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम जो 1975 से है, और ये क्या ये स्कीम क्या करती थी, ये प्रोवाइड करती थी education, nutrition and health services to women and children को। इसके बाद फिर 2007 में आई थी नेशनल Food Security मिशन। इसका काम क्या था, इसका objective था increase crop productivity, crop productivity को बढ़ाना। फिर थी Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, जिसे हम एम जी नरेगा के नाम से जानते हैं, वो आया था 2005 में, जो रूरल हाउस होल्ड को मिनिमम 100 डेज़ का गारंटीड एम्प्लॉयमेंट जो है वो देता था हर ईयर, ठीक है। इसके अलावा भी जो स्कीम थी वो थी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम थी। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम में जो लोगों को सीरियल्स, केरोसिन एंड शुगर जो है वो फेयर फेयर प्राइस में दिया जाता था, सब्सिडाइज रेट में दिया जाता था, ठीक है। उसके पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशंस के अलग से शॉप्स हैं।
इसके अलावा और भी जो आई वो थी अंत्योदय योजना। इस योजना में क्या किया, जो हाउस होल्ड है उसको डिस्ट्रीब्यूट, पहले तो ये अंत अन्न अंत्योदय अन्न अन्न योजना ये स्कीम आई थी जो पुअरेस्ट ऑफ द पुअर को सर्व कर, ताकि वो पुअरेस्ट ऑफ द पुअर को सर्व कर सके। और इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया था हाउस होल्ड को, क्या किसमें किसमें, APL अबो पावर्टी लाइन और बीपीएल बिलो पावर्टी लाइन, ठीक है। ये प्लानिंग कमीशन के हिसाब से डिसाइड किया गया था इनकम का कट ऑफ कि एपीएल कौन रहेगा और बीपीएल कौन रहेगा। और इनको जो सीरियल्स, केरोसिन, शुगर जो मिलता था, food ग्रेन्स जो इनको मिलते थे, इनके जो प्राइस में और जो क्वांटिटी इनको मिलती थी उनको उनमें डिफरेंस होता है। आ, जैसे बीपीएल को, बीपीएल के लोगों को ज़्यादा सब्सिडाइज रेट में मिलेंगे या लो प्राइस में मिलते हैं food grains as compare to APL, ठीक है। इसके अलावा भी जो थी पीडीएस, पीडीएस जो सिस्टम रहा इसके भी काफ़ी अपने डिसएडवांटेजेस रहे, वीकनेस रहे, उसके फंक्शन से रिलेटेड रहे। आ, और भी जो, क्योंकि यहाँ पे लोगों को एक पावर, एक लाइन पे डिसाइड किया गया था कि कौन अबो पावर्टी लाइन है और कौन बिलो पावर्टी लाइन है। इस, इसमें हुआ यूँ कि कुछ लोग जो है वो बहुत ज़रूरतमंद होने के बावजूद भी वो एक्सक्लूड हो गए, ये स्कीम का जो फ़ायदा है वो नहीं ले पाए। और इसका जो फंक्शनिंग था वो उस फंक्शनिंग में भी काफ़ी था, काफ़ी सारा करप्शन भी यहाँ पे आ, हुआ। जो प्राइस स्टेबलाइजेशन की जो बात थी वो प्राइस स्टेबलाइजेशन रही रही नहीं। इस इसको जिस तरह से कंट्रोल करना चाहिए था उस तरह से उसका कंट्रोल इस पे रहा नहीं और जो लोगों को इस इसका जितना फ़ायदा मिलना चाहिए मिलना चाहिए था उतना फ़ायदा जो है उसको लोगों को मिल नहीं पाया। और कई बार जो ऐसा हुआ कि लोगों को वहाँ पे food ग्रेन मिल नहीं रहे या जो प्राइस सरकार ने डिसाइड की है उस प्राइस पे नहीं मिल रहे या उनका क्वांटिटी जो है वो बहुत कम मिल रहा, इस तरह की भी वहाँ पे चीज़ें हुई। और इस तरह से भी हुआ कि जिन लोगों जिन लोगों को उसकी ज़रूरत है उन लोगों को वो नहीं देते हुए कहीं और उस food ग्रेन्स को डाइवर्ट किया गया। तो इस तरह से इसमें फोर प्रॉब्लम्स रही पीडीएस सिस्टम में। बट इसके अलावा पीडीएस जो है ये इनडायरेक्टली लोगों को न्यूट्रिशियन न्यूट्रिशियस सपोर्ट करता था। बट जो मिड डे मील स्कीम थी और इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम थी ये डायरेक्टली सपोर्ट करता था, न्यूट्रिशन सपोर्ट करता था। और अगर हम मिड डे मील की अगर बात करते हैं तो मिड डे मील ये जो स्कीम रही ये ये कुक food प्रोवाइड करती थी स्कूलों में, ठीक है। कई बार जो है क्योंकि पावर्टी इतनी होती थी, थी जो लोगों की जो प्रायोरिटी होती थी वो एजुकेशन ना हो के food हुआ करती थी। तो food के food को लेने के चक्कर में, पैसे अर्न करने के चक्कर में जो है वो एजुकेशन लेना लोग पसंद नहीं करते थे। तो, तो जब से मिड डे मील आ, आया आया मिड डे मील इंट्रोड्यूस हुआ, तब से जब स्कूलों में जब खाना मिलने लगा, कुक food मिलने लगा, न्यूट्रिशियस food मिलने लगा, तो स्कूलों में जो एनरोलमेंट है वो एनरोलमेंट अटेंडेंस जो है ये बढ़ने लग गया। इससे लोगों लोग एजुकेशन भी लेने लग गए और लोगों का न्यूट्रिशन जो है, जो बच्चों का न्यूट्रिशन जो है वो भी सही रहने लगा। ठीक है, आईसीडीएस भी जो स्कीम रही, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम, ये भी बहुत यूनिक तरह की स्कीम थी जो फ्री स्कूल एजुकेशन प्रोवाइड करती थी बच्चों को। ठीक है, साथ में न्यूट्रिशन भी देती थी, माल न्यूट्रिशन से भी बचाती थी और जो मोर्टेलिटी रेट था, चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट, उसको भी इसने कम किया। तो ये सब था Food Security से रिलेटेड। Thank you.